uttar pradesh में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में एक और मोड़ आ गया है। मोड़ ये है कि छात्रों का कहना है कि जिन लोगों ने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन learning से DELEd की डिग्री पाई है, उन लोगों को समायोजित क्यों नहीं किया जा रहा। ये मामला ऐसा नहीं है कि पहली बार उठ रहा है यहाँ, इससे पहले बिहार में ये विवाद वर्षों पहले उठ चुका है, जिसमें बिहार के पटना उच्च न्यायालय ने ये व्यवस्था दी, अपने फैसले में बताया कि जिन्होंने DELEd किया है वो इस बात के लिए सुपात्र हैं नौकरी पाने के लिए शिक्षक की, यानी उसमें कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता। लेकिन अब uttar pradesh में ये विवाद आया है, इस पर आगे क्या होना है, क्योंकि छात्रों के आंदोलन इस पूरे भर्ती को लेकर अब तक आधा दर्जन से ज़्यादा आंदोलन हो चुके हैं। कहीं विकलांग बैठे हैं, दिव्यांग बैठे हैं, कहीं ऐसे लोग बैठे हैं जो मेरिट लिस्ट में आ गए हैं लेकिन उनका नाम छांट दिया गया है, क्योंकि जो रिजर्वेशन कोटे के हैं उनको ये लग रहा है कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई। यानी कुल मिलाकर ऐसा, एक तो ये भर्ती बीरबल की खिचड़ी हो गई, दूसरी एक पुरानी कहावत है कि काणे के ब्याह में सत्तर रोड़े। ये ऐसी सरकार कह रही है हम नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, और कब से 2018 से अभी तक ये 2021 आ गया, लेकिन मामला ऐसे ही पड़ा है। अब ये मामला मुझे लग रहा है कि अब अदालत में भी लोग जाएंगे और पटना हाई कोर्ट के जजमेंट का हवाला दिया जाएगा, यानी सरकार को हो सकता है कुछ डिले के बाद इसे मानना पड़े, लेकिन अब सारी चीज़ें कोर्ट अगर कोई जाता है हाई कोर्ट तो फिर हाई कोर्ट में तय होंगी, या तब तक आंदोलन तो चलता ही रहेगा। यानी छात्रों का कहना है कि डिग्री डिग्री सारी बराबर है, और जब कोर्ट ने भी इसे मान्यता दे दी है, बिहार सरकार ने भी उसमें नियुक्ति दी है, तो ऐसे में uttar pradesh सरकार को क्या मुश्किल हो सकती है, क्या परेशानी है, इसे देखा जाए।
हम लोग NIOS से DELED किए हैं और हम लोग चाहते हैं कि जो आगामी शिक्षक भर्ती है उसमें हमको पार्टिसिपेट कराया जाए। और इस चीज़ को लेके हम लोगों ने जो है एमएचआरडी में अपना वो किया था, मतलब एक पत्र को लेके कि ये पत्र जो एमएचआरडी प्रेषित करे जो एनसीटी को और हम लोग इसमें शामिल हो सकें, जिसको एमएचआरडी ने जो है प्रेषित किया एनसीटी को, एनसीटी ने हमको इंक्लूड करने का आदेश दे दिया है। और 6 जनवरी को यह पत्र प्रेषित कर दिया गया है जो प्रदेश के शिक्षा सचिव हैं उनको। जबकि पीएनपी पे अभी ऐसा अभी हम मिलने आए तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि हमारे पास कोई भी ऐसा निर्देश नहीं आया है जिसके माध्यम से हम आप लोगों को इसमें सम्मिलित करें। तो इन सब सारी चीज़ों को लेकर हम लोग बहुत परेशान हैं और पिछले एक सालों से लेकर परेशान हैं कि इस अफवाहों को लेकर कि ये 18 महीने का कोर्स है जो कि वैलिड नहीं है, जबकि DELED प्रोग्राम 2 साल का कराया जाता है। इसमें ये चीज़ें हैं कि 18 महीने का हम लोगों का कोर्स नहीं है, ये 2 साल का ही कोर्स है। 18 महीने का हम लोगों का शिक्षण कार्य हुआ है, जबकि 6 महीने का हमारा इंटर्नशिप है। इस सारी चीज़ों को लेकर 2 साल का ये कोर्स हमारा हो गया। तो हम यही चाहते हैं कि जो हमारे प्रदेश के शिक्षा सचिव हैं वो जल्द से जल्द हम लोगों को जो है इसमें जो ये लेटर है वो पीएनपी को प्रेषित कर दें और इसमें हम आगे आगामी शिक्षक भर्ती में जो टेट का आवेदन 15 जनवरी से होने वाला है उसमें हम सम्मिलित हो सकें।
सर हम लोग जो है NIOS से जो है DELED किया है और हम लोग की मांग है सर कि हम लोगों को टेट और आगामी शिक्षक में शामिल किया जाए। जैसा कि सर एनसीटीई ने अभी 6 तारीख को लेटर जारी किया, देश के सभी स्टेट को जो है शिक्षा सचिव के पास भेजा गया है। तो हम लोग सर यहाँ सचिव से मिलने आए थे कि उस पर कुछ संज्ञान लिया गया कि नहीं, तो हम लोग यहाँ आए तो पता चला कि शिक्षा सचिव के पास लेटर प्रेषित किया जा चुका है एनसीटीई के द्वारा, लेकिन अभी यहाँ पर कोई ऐसा निर्देश लिखित नहीं आया है। तो हम सर यही मांग करते हैं जो है शिक्षा सचिव और शिक्षा मंत्री जी से कि इस पर जो है संज्ञान में लें और हम लोगों को जो है शिक्षक भर्ती और आगा, आगामी टेट में शामिल करने का आग्रह करते हैं।
समय से नहीं आया तो क्या?
तो सर अगर नहीं आता है तो सर हम लोग जो है एक तो पढ़ाई सर हम लोग की हो नहीं पा रही है। अभी सर ये हो जाता तो हम लोग निश्चिंत हो जाते आगे की पढ़ाई करते जो है। अगर नहीं आता तो सर हमें जो है या तो सर कोर्ट जाना पड़ेगा जो है।